नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri तूलिका दर्शन चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम जिस लोक कला को देख रहे हैं वो है कालीघाट चित्रकला शैली, जो कि पश्चिम बंगाल की काफ़ी प्रसिद्ध लोक कला है। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कालीघाट चित्रकला शैली के बारे में। और जैसे कि हम इसका भौगोलिक तथ्य भी देखेंगे, ऐतिहासिक तथ्य भी देखेंगे और रोचक तथ्यों को भी हम इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए, कालीघाट चित्रकला जो है वो पश्चिम बंगाल की लोक कला है। और कालीघाट जो एक जगह है वहाँ पर, यानी कि जो जहाँ पर काली माँ का मंदिर है, ये वहीं से शुरू हुई थी, इसीलिए इसको कालीघाट शैली के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम इसके ऐतिहासिक तथ्यों की बात करें तो कालीघाट चित्रकला 19वीं शताब्दी में कोलकाता के कालीघाट मंदिर से प्रारंभ हुई थी। ठीक है, तो ये देखिए आप कालीघाट जो काली माँ का मंदिर है उसका आप यहाँ पर इमेज भी देख रहे होंगे, उसका चित्र देख रहे होंगे। तो यहीं से सबसे पहले 19वीं शताब्दी में जब कालीघाट मंदिर से इस चित्रों का आरंभ हुआ था, इसलिए इन चित्रों को कालीघाट चित्रकला या kalighat paintings के नाम से जाना जाता है। कालीघाट पेंटिंग को बनाने वाले चित्रकारों को पटुआ चित्रकार कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक फैक्ट ये भी है कि जो पटचित्र बनाने वाले चित्रकार हैं बंगाल में, उनको भी पटुआ चित्रकार कहा जाता है और कालीघाट के जो चित्रकार हैं उनको भी पटुआ चित्रकार कहा जाता है। और कालीघाट की जो पेंटिंग है ये आरंभ में तो कपड़े पर बनाई जाती थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इन चित्रों का विकास हुआ, इन चित्रों की ज़्यादा मांग बढ़ने लगी तो उनको कागज़ पर भी बनाया जाने लगा। कालीघाट के जो अंतिम चित्रकारों की अगर हम बात करें उनमें चंद्र घोष व कालीचरण घोष, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम हैं, इनको ज़रूर आप याद कर लीजिएगा। कालीघाट चित्र शैली को बाजार शैली भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये कई बार पूछ लिया जाता है कि बाजार शैली के नाम से किसे जाना जाता है। देखिए कई पुस्तकों में बाजार शैली के नाम से कंपनी शैली को भी पुकारा जाता है। हालांकि दोनों शैलियाँ जो थी लगभग लगभग एक साथ विकसित हुई थी और एक साथ ये चलती थी। तो बाजार शैली कई जगह पटना शैली के लिए भी लिखा जाता है और कई जगह कालीघाट शैली के लिए भी लिखा गया है। प्रारंभ में कालीघाट पेंटिंग को मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए बनाया जाता था। यानी कि जब ये सत, kalighat paintings शुरू हुई थी तो ये जो कालीघाट मंदिर में जो श्रद्धालु आते थे उनको दी जाने के लिए ये पेंटिंगें बनाई जाती थी। तो जो श्रद्धालु आते थे वो मंदिर की भेंट समझ करके ये पेंटिंग्स वहाँ से खरीदते थे, क्योंकि ये मंदिर का जो प्रांगण था वहाँ पर जो चित्रकार होते थे, पटवे चित्रकार, ये अपनी कालीघाट पेंटिंग्स को डिस्प्ले करते थे और लोगों को पसंद भी आती थी। और उस समय उन्नीसवीं शताब्दी में काफ़ी ये प्रचलन में भी आ चुका था कि हमें घर को जो है सजाने के लिए देवी देवताओं की जो चित्र हैं उनको भी ले जाना होता था। और उसी समय लगभग आपने देखा भी होगा कि राजा रवि वर्मा भी अपने धार्मिक चित्रों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध हो चुके थे। तो घर घर में राजा रवि वर्मा के धार्मिक चित्र भी मिलते थे। तो जो लोग कालीघाट जाते थे दर्शन के लिए, वे कालीघाट से जो वहाँ के धार्मिक चित्र होते थे वो उनको खरीद करके लाते थे। तो ये चित्र जो बनाए गए थे ये श्रद्धालुओं के लिए बनाए जाते थे। उस समय चित्रों के विषय धार्मिक हुआ करते थे, यानी कि जैसे आपको पहले भी बताया कि श्रद्धालुओं के लिए बनाए जाते थे, कालीघाट मंदिर प्रांगण में ये चित्र जो है बेचे जाते थे, तो उनका जो विषय होता था वो धार्मिक होता था। उसमें देवी देवताओं की तस्वीरें होती थी, रामायण महाभारत और पौराणिक विषयों के प्रसंग उसमें होते थे। कालीघाट चित्रों पर कंपनी शैली के प्रभाव से जनसामान्य के चित्र भी बनाए जाने लगे। अब देखिए यहाँ पर जब कालीघाट के जो चित्र थे वे पहले धार्मिक थे, लेकिन जैसे जैसे इस शैलियों का विकास होता गया उसी समय देखिए कंपनी शैली भी जो है उस समय पटना में चल रही थी, मुर्शिदाबाद, तो जो कालीघाट के चित्र थे वो भी कंपनी शैली के प्रभाव में आए और तब इसमें जन सामान्य के चित्र भी बनाए जाने लगे। तो देखिए यहाँ पर एक रोचक तथ्य है कि धार्मिक चित्रों से शुरुआत होती है कालीघाट पेंटिंग की और फिर ये जन सामान्य के जो है चित्र भी इसमें शामिल होते गए, यानी कि दोनों जो विषय थे धार्मिक चित्र भी और जन सामान्य के चित्र भी इसमें बनने शुरू हो चुके थे। कालीघाट चित्रकला में धार्मिक व गैर धार्मिक दोनों प्रकार के चित्र बनाए जाते थे। देखिए यहाँ पर वही बात कही जा रही है कि धार्मिक भी और गैर धार्मिक भी, यानी कि जो धर्म से अलग थे वो चित्र भी इसमें बनाए जाने लगे। अब यहाँ पर देखिए एक फैक्ट और भी है कि जो कालीघाट के चित्र थे उसमें हिंदू धर्म से संबंधित चित्र तो बनाए जाते थे, उसी के साथ में बाद बाद के जो चित्रकार थे उन्होंने इस्लाम धर्म से संबंधित जो प्रसंगों को भी कालीघाट चित्रों में बनाना शुरू कर दिया था। कालीघाट चित्रकला में प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता था, यानी कि जब प्रारंभ में कालीघाट के जो चित्र बनाए जाते थे उनमें प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता था, जिसमें देखिए अपराजिता के फूल से नीला रंग बनाया जाता था, हल्दी से पीला, दीपक की कालिक से काला रंग जो आउटलाइन करने के लिए बनाया जाता था। तो इस प्रकार से जितने भी प्राकृतिक रंग प्रकृति प्रदत्त थे उनसे ही कालीघाट के चित्रों को बनाया जाता था। लेकिन जैसे जैसे पटना शैली का प्रभाव या कंपनी शैली का प्रभाव इसमें पड़ा तो जो चित्रकार थे वे जो है परंपरागत रंगों को उन्होंने छोड़ा और जल रंग की तरफ इन्होंने अपना जो है मीडियम इसको अपना लिया।
कालीघाट चित्रों में बाद में जल रंगों का प्रयोग होने लगा था। जैसे मैंने कहा कि पटना या कंपनी शैली का इसमें जब प्रभाव दिखाई देने लगा तो कालीघाट के चित्रों में बाद में वाटर कलर का इस्तेमाल होने लगा। कालीघाट चित्रों में गिरावट तब शुरू हुई जब लिथोग्राफ व ओलियोग्राफ से कालीघाट चित्रों की प्रतिकृतियां बननी प्रारंभ हुई। अब देखिए यहाँ पर जब कालीघाट के जो चित्र थे उनमें गिरावट तब शुरू हो जाती है जब लिथोग्राफ और ओलियोग्राफ की जो प्रिंटिंग प्रेस थी वहाँ से कालीघाट के चित्रों की कॉपीज बननी शुरू हुई। देखिए जब जो शैली विकसित हो जाती है या जिस शैली के चित्रों की डिमांड ज़्यादा हो जाती है, फिर कहीं ना कहीं उन शैलियों के चित्रों को यांत्रिक रूप से बनाया जाना बनाए जाने लगता है। तो ठीक यही कालीघाट चित्रों के साथ होता है। जब लिथोग्राफ और ओलियोग्राफ की प्रिंटिंग प्रेसें भारत में लगनी शुरू हुई तो वहाँ पर कालीघाट चित्रों की प्रतिकृतियाँ यानी कि उनकी जो कॉपियाँ थी वो बननी शुरू हुई। और जब इनका यांत्रिक मुद्रण शुरू हो जाता है तो कहीं ना कहीं जो चित्रकार थे वे निराश भी हुए, क्योंकि उनके चित्र जो खरीदे जाते थे हालांकि वो थोड़े महंगे होते थे क्योंकि हाथ से बनी हुई चीज़ें होती थी, और जो यंत्रों के द्वारा ओलियोग्राफ और लिथोग्राफ से बने हुए चित्र होते थे वे काफ़ी सस्ते होते थे। तो लोग लिथोग्राफ और ओलियोग्राफ के बने हुए चित्रों को खरीदना उन्होंने शुरू कर दिया। तो इससे भी जो है कालीघाट के चित्रों में गिरावट शुरू हुई और धीरे-धीरे करके बहुत सारे जो चित्रकार थे उन्होंने कालीघाट के चित्रों को बनाना कम कर दिया। कालीघाट चित्रों के अगर हम माप की बात करें तो ये 17 बाई 11 इंच और 43 बाई 28 सेंटीमीटर के बनाए जाते थे। तो ये माप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप ज़रूर नोट कर लीजिएगा क्योंकि परीक्षा में ये भी पूछा जाता है। कालीघाट चित्रों में भारतीय व यूरोपीय प्रभाव था। अब देखिए भारतीय प्रभाव था क्योंकि बंगाल में ये शुरू हुई थी, तो बंगाल एक ऐसा राज्य है जहाँ की लोक संस्कृति काफ़ी समृद्धशाली मानी जाती है, क्योंकि साहित्य की बात करें, कला की बात करें, संगीत की बात करें तो वहाँ से जो है पूरे भारत में ये चीज़ें फैली हैं। तो जो कालीघाट के चित्र थे उसमें भारतीय प्रभाव आना तो लाजमी था, और कंपनी शैली का जो यूरोपीय प्रभाव था ये भी कालीघाट के चित्रों में आ गया था। मिल्टन सिंगर एक अंग्रेज अधिकारी थे, उन्होंने कालीघाट चित्रों के लिए कॉस्मोपॉलिटन folk art नाम दिया था। तो अब आप देखिए कि जिस तरीके से जो अंग्रेज अधिकारी थे वो पटना शैली या कंपनी शैली के चित्रों को खरीदते थे, ठीक उसी प्रकार उन्होंने कालीघाट के चित्रों को भी खरीदना शुरू कर दिया था। तो मिल्टन सिंगर एक अंग्रेज अधिकारी थे, उन्होंने अपनी जो है लेख में ये लिखा है कालीघाट चित्रों के लिए कि वो कॉस्मोपॉलिटन folk art उन्होंने उसको नाम दिया था।
कालीघाट चित्रों की निर्माण विधि को अगर हम देखें तो यह कला पूरे परिवार के सदस्यों के द्वारा मिलकर संयुक्त रूप से बनाई जाती थी। अब कैसे बनाई जाती थी इसको समझ लेते हैं। इसमें पहले एक सदस्य रेखांकन करता था, यानी कि एक सदस्य जिसका काम होता था वो कागज़ पे या कपड़े पर इसका जो है रेखांकन करता था, ड्राइंग बनाता था। दूसरा सदस्य इसमें रंग भरने का काम करता था। तीसरा जो सदस्य होता था या अन्य सदस्य इसमें और जो डिज़ाइन बनाने का कार्य करते थे और जो है अन्य सदस्य इसमें फिर जो है आउटलाइन बनाने का कार्य करते थे। कुल मिला करके जो है चार या पांच लोग मिल करके अपना अपना इसमें काम करते थे और एक कालीघाट चित्र बन जाता था। तो ये इसकी विधि थी। लंदन के विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय में 1830 से 1930 तक के लगभग 600 कालीघाट चित्रों का संग्रह है, जो कि अब तक का सबसे बड़ा कालीघाट चित्रों का संग्रह माना जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये लंदन का विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम है। तो यहाँ पर पूरे के पूरे 100 सालों में जितने चित्र बनाए गए, यानी कि 1830 से लेकर के 1930 तक लगभग 600 कालीघाट चित्रों का यहाँ पर संग्रह किया गया है। तो ये अब तक का कालीघाट जो पेंटिंग्स हैं उनका सबसे बड़ा संग्रह माना जाता है और एक साथ इतने सारे चित्रों का संग्रह आज के समय में होना काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि कालीघाट के जो चित्र थे वो लगभग लगभग उस समय तो हर घर में मिल जा मिल जाया करते थे, लेकिन धीरे धीरे क्योंकि उनका रखरखाव नहीं किया गया तो जिनके पास भी अभी वह बचे हुए हैं तो बहुत ही कम संख्या में आप जो है कालीघाट के चित्र प्राप्त होते हैं। अब देखिए बंगाल स्कूल के जो प्रसिद्ध चित्रकार हैं यामिनी राय, कालीघाट चित्रों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और यह उनके यह प्रभाव उनके चित्रों में दिखाई देता है। ठीक है, तो आपने कई बार यामिनी राय की जब जीवनी पढ़ी होगी या यामिनी राय के बारे में काफ़ी बार प्रश्न पूछा भी जाता है कि वे बंगाल के कौन से चित्रकार हैं जो कालीघाट चित्रों से प्रभावित थे या जिनके चित्रों में कालीघाट का प्रभाव दिखाई देता है। तो ये यामिनी राय जो बंगाल शैली के चित्रकार हैं, उन वो जो है बंगाल के जो कालीघाट चित्र हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे और उनके चित्रों में कालीघाट का प्रभाव दिखाई भी देता था। आप बगल में एक चित्र देख रहे होंगे जिसमें बिल्ली के मुंह में एक झींगा मछली है। ये काफ़ी बार ये पेंटिंग के बारे में पूछा भी जाता है कि झींगा मछली साझा करती बिल्ली, ये चित्र किसके द्वारा बनाया गया है। तो आप यामिनी राय इसका सही उत्तर दे सकते हैं। और ये भी आपको याद रखना होगा कि यामिनी राय की जो कला थी उसमें कालीघाट चित्रों का प्रभाव था और देखने को भी मिलता है। अब यहाँ पे देखिए कालीघाट के जो चित्र हैं तो आप उनको देख सकते हैं और बगल में मदर एंड चाइल्ड ये जो चित्र है जिसमें माता और शिशु है, ये यामिनी राय का ही चित्र है। तो ये चित्र भी उन्होंने कालीघाट जो पेंटिंग्स है उससे प्रभावित होकर बनाया था। तो देखिए इस तरीके के वहाँ पर चित्र बनाए जाते थे जो धार्मिक प्रसंगों को लेकर के बनाए जाते थे, जिसमें देखिए ये एक रामायण का प्रसंग है जहां पर रावण और हनुमान को दिखाया गया है और बगल में दूसरा जो चित्र है जिसमें एक लोक महिला को दिखाया गया है। कालीघाट चित्रों के रोचक तथ्यों की अगर हम बात करें तो देखिए अठारह सौ तिहत्तर में चर्चित तारकेश्वर हत्याकांड पर उस समय कालीघाट के चित्रकारों ने काफ़ी चित्र बनाए थे। उस समय भी कालीघाट के चित्र काफ़ी प्रसिद्ध हुए थे। तो बंगाल में एक चर्चित जो है हत्याकांड हुआ था अठारह सौ तिहत्तर में, जिसमें एक आ, मंदिर के महंत होते हैं, तारकेश्वर मंदिर के महंत होते हैं, उनका जो है किसी महिला के साथ प्रेम संबंध था और महिला के पति ने अपनी पत्नी, जो उनका नाम था एलोकेसी, और पति का नाम था नवीन चंद्र, तो नवीन चंद्र की जो पत्नी थी एलोकेसी, उनका प्रेम प्रसंग चल रहा था तारकेश्वर मंदिर के महंत के साथ में। तो नवीन चंद्र ने एलोकेशी अपनी पत्नी की हत्या कर दी थी और उसके बाद उन्होंने तारकेश्वर जो मंदिर के महंत थे उनकी भी हत्या कर दी थी। तो ये जो चर्चित केस था ये काफ़ी ज़्यादा उस समय बंगाल में चर्चित हो गया था। तो वहाँ के जो चित्रकार थे उन्होंने कालीघाट चित्रों पर भी इस प्रसंग को बहुत ज़्यादा उकेरा था। तो काफ़ी उस समय कालीघाट के चित्र इसी कारण से बिके क्योंकि इसमें इस तरीके के समसामयिक घटनाओं का भी जिक्र होने लगा था। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर कि वो महंत की जो तस्वीर भी बनी हुई है, साथ में एक पुलिस अधिकारी भी है और नवीन चंद्र जो उनके साथ में है और वो उनके गले को दबा रहे हैं। तो इस तरीके से वहाँ पर काफ़ी सारे जो है समसामयिक घटनाओं पर भी चित्र बनाए गए थे, तो जो काफ़ी प्रसिद्ध भी हुए हैं। अब प्रसिद्ध चित्रकार यामिनी राय के चित्र दो वैष्णव पर 1978 में भारत सरकार ने 25 पैसे मूल्य का डाक टिकट जारी किया था। देखिए यहाँ पर आ, हम हमेशा लोक कलाओं के उन पहलुओं को भी लेके आते हैं। तो कालीघाट चित्रों पर भी डाक टिकट जारी किए गए हैं और जो कालीघाट का जो चित्र है जो यामिनी राय के द्वारा बनाया गया है, जिसका शीर्षक था दो वैष्णव, उस पर 1978 में 25 पैसे का डाक टिकट भारत सरकार ने जारी किया था। तो ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कि कालीघाट के जो चित्र हैं, जो या, या कालीघाट शैली पे डाक टिकट जो जारी किया गया है, उस चित्र को किस चित्रकार ने बनाया था। आज के अंक का हमारा प्रश्न है, प्रसिद्ध लोक चित्रकार लतिका वैष्णव का संबंध किस राज्य से है? और आपको ऑप्शन दिए गए हैं छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बिहार और बंगाल। तो आप इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट में जरूर दीजिएगा। पिछले अंक में हमने आपसे प्रश्न पूछा था विश्व कार्टून दिवस कब मनाया जाता है? और विकल्प था 5 मई, 25 अप्रैल, 29 अगस्त और 1 अप्रैल। तो विश्व कार्टून जो दिवस है वो मनाया जाता है 5 मई को और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डे होता है। इस प्रश्न का सबसे पहले सही उत्तर दिया आरती आर्य जी, पूनम द्विवेदी जी, गुरुपाल धीमान जी, हिमांशु गुप्ता जी, रवि डोभाल जी, नीतू सैनी जी, साधना नेगी जी, मंजू मोहन जी, एस एस रावत जी, सौम्या सिंह जी, सोनम सोरानिया जी, हेमा धवले जी और प्रेमा मेहता जी ने। आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। तो ये था तूलिका दर्शन चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने लोक कला कालीघाट चित्रकला के बारे में बात की और देखा कि इसका उद्गम और इसका विकास किस प्रकार हुआ था। तो आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आता है तो उसे फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा, और साथ ही आपके अमूल्य सुझाव आमंत्रित है तो आप अपने अमूल्य सुझाव हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपका कोई प्रश्न है संबंधित वीडियो से तो आप उस प्रश्न को भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम कोशिश करेंगे कि उस प्रश्न का सही जवाब दे सकें। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।